Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों आज एक और शानदार वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड, junior engineer के लिए दोस्तों बहुत अच्छी ओपनिंग आई है, फ्रेशर्स के लिए है फोर्ड कंपनी में। सो दोस्तों फोर्ड कंपनी जो है वो बंद होने वाली थी इंडिया में, बट उसका प्लांट है टेक ओवर टाटा ने कर लिया है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छी ओपनिंग है। इससे साथ ही कहूँगा दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें। सो दोस्तों यहाँ पर आपने गूगल खोलना है और गूगल के अंदर लिख देना है फोर्ड इंडिया करियर्स। जैसे ही आप लिख के सर्च करेंगे तो फोर्ड कंपनी की वेबसाइट खुल जाएगी। फोर्ड इंडिया का पेज है होगा जो करियर्स का, इसको आपने क्लिक करना है दोस्तों। जैसे ही आप क्लिक करेंगे फर्दर इसका पेज यहाँ पर ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देखते हैं फोर्ड इंडिया का ये करियर्स का पेज है, ये ओपन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप पहुँचेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा नीचे आते कि किस तरह आप एक्सप्लोर करेंगे पोजीशंस के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा view job opportunities and campus placement, इसको आपने क्लिक करना है दोस्तों। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। सो दोस्तों इसका जो लास्ट पेज था हमने वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होता है, उसको भी आप देख सकते हैं। बट स्टेप बाय स्टेप आप अगर वीडियो को पूरा देखेंगे तो ही आप अच्छी तरह से जो है अप्लाई कर पाएंगे और आपके शॉर्टलिस्ट होने के चांसेस हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे 266 जो है ये ओपनिंग है इस टाइम, और डेट वाइज यहाँ पर सॉर्ट आउट कंपनी ने ऑटोमेटिकली कर दिया जैसे ही हमने सर्च किया है। तो यहाँ पर जो लेटेस्ट जो वैकेंसीज अभी अभी अपडेट हुई हैं चेन्नई टीम मेंबर के लिए, उसके बाद आएंगे चेन्नई की फिर टीम मेंबर की टीम मेंबर की वैकेंसीज है। तो दोस्तों इसके बाद जैसे ही आप आएंगे टीम मेंबर के बाद तो देखिए प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर junior engineer सी ए यहाँ पर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे चेन्नई लोकेशन के लिए इसको क्लिक कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर junior engineer सी ए है। सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखा दूँ दोस्तों कौन कौन एलिजिबल है। तो यहाँ पर बी जो लिखा है इसके लिए होता है जो बी बी टेक, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये बी बी टेक दोनों अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। फ्रेशर यहाँ पर चाहिए, किसी भी तरह का आपका एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। अब देखिए फ्रेशर एज ए फ्रेशर भी आपको क्या क्या चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए, आप रिज्यूमे में वो ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए ये प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए है junior engineer की, और ये जो है सी ए ई के लिए है, ठीक है। सी ए ई के लिए यहाँ पर कंप्यूटर एडेड इंजीनियरिंग जिसे बोलते हैं उसके लिए ये अब आपका जो काम रहेगा work in a large team to deliver analysis in C A E, to do analysis for multitude of vehicles program across different region, ability to match sheet metal casting and plastic parts, responsible for documentation of all work and preparation of lesson learned documentation to provide benchmark knowledge for future work on other program. तो दोस्तों इसके साथ ही जो अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन आप यहाँ भी आप देख सकते हैं कौन-कौन सी जॉब डिस्क्रिप्शन आपकी रहेगी। अब देखिए आपको नॉलेज जो है जस्ट नॉलेज आपको होनी चाहिए। तो अगर आप जो है आप रिज्यूमे में ऐड करते हैं तो आपको उसके रिलेटेड नॉलेज भी होनी चाहिए। तो ये जो लाइन्स आप अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हैं, बट इसके बारे में ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि आपको इंटरव्यू में इससे रिलेटेड पूछा जाएगा। सी ई टूल्स क्या होते हैं, एंसा, हाइपरमेश या फिर पी एल एम टूल्स की आपके बारे में पता होना चाहिए, F M E A, six sigma, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सो दोस्तों ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप एक फाइल देखना, वहाँ पर लिखा होगा to crack the interview for mechanical engineers, ठीक है। तो वो मैकेनिकल इंजीनियर्स वाली जो फाइल है, मतलब to crack the interview for all engineers वाली उसमें लिखा होगा, वो 60 पेजेस की एक पीडीएफ है। और जिस जिस कैंडिडेट ने उसको डाउनलोड किया है तो उसको किसी को भी दिक्कत नहीं आई है कि क्या क्या चीज़ें वहाँ पर पूछते हैं इंटरव्यू में। उसमें आपको हर चीज़ मिल जाएगी कि एफ एम ई ए क्या होता है, सिक्स सिग्मा क्या होता है। जस्ट थ्योरेटिकल नॉलेज अगर आपको है, क्योंकि बेसिकली आपको क्या है, जो उसकी डॉक्यूमेंटेशन होती है वो तो आपको नहीं पता चलेगी, क्योंकि आपको क्या है, जब तक काम नहीं करोगे या उसका सर्टिफिकेशन नहीं लोगे तब तक तो वो नॉलेज मिलेगी नहीं। बट आपको थ्योरेटिकल नॉलेज तो पता तो होना चाहिए सिक्स सिग्मा होता क्या है, ठीक है, फाइनाइट एलिमेंट एनालिसिस या एफ एम ई क्या क्या चीज़ें होती है ये। तो दोस्तों ये जो है आपको उस फाइल में मिल जाएगी, उसको पढ़ के चले आना, कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। हर टर्म्स वहाँ पर आपको जैपनीज टर्म जितने हैं, कायजा है, कापा है, ठीक है, हर चीज़ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर सिक्स सिग्मा टूल्स मेथोलॉजी वो भी आपको मिल जाएगी। तो फ्रेशर के लिए अच्छी ओपनिंग है। इसके अलावा यहाँ पर मैं बैक कर देता हूँ, अप्लाई करके भी पूरा दिखाऊंगा आपको किस तरह अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए और भी अच्छी ओपनिंग आई है, जो कि लेटेस्ट ओपनिंग यहाँ पर कंपनी ने अपडेट की है। तो जैसे ही आप नीचे आएंगे सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे लीड इंजीनियर की वैकेंसी यहाँ पर प्रोडक्ट डेवलपमेंट के, एसोसिएट इंजीनियर की वैकेंसी है दोस्तों, ये जिसमें कोई ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं मांगा, सिर्फ एक साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा है। ये भी बहुत बढ़िया ओपनिंग आपके लिए। देखिए फोर्ड कंपनी निकाली है, सिर्फ बी बीटेक अप्लाई कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए और एक से तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है, मतलब मिनिमम एक साल का भी आपके पास एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। बढ़िया नॉलेज किस चीज़ की मांगी है, कैटिया वी फाइव की नॉलेज मांगी है, सिक्स सिग्मा से रिलेटेड नॉलेज जो आपको होनी चाहिए। ये एक्सपीरियंस्ड वैकेंसी है, पिछली दिखाई है मैंने आपको, फ्रेशर की दिखाई है। तो यहाँ पर अपनी जो है ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए, अगर इससे रिलेटेड आपको नॉलेज है अपने रिज्यूमे को मैच कीजिए, इससे रिलेटेड आपको नॉलेज है सो आप एसोसिएट इंजीनियर की जो वैकेंसी है दोस्तों इसको आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इसके अलावा जो लीड इंजीनियर की वैकेंसी थी वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर लीड इंजीनियर की जो वैकेंसी है यहाँ पर देखिए, यहाँ भारी भरकम अच्छा एक्सपीरियंस मांगा मिनिमम पाँच साल का, तो किसको अच्छा एक्सपीरियंस है तो वो लीड इंजीनियर की भी यहाँ पर भर सकता है। और देखिए यहाँ पर हम फिर बैक आ गए, एसोसिएट इंजीनियर की आप भर सकते हैं। अब चलेंगे और भी हम बैक चलेंगे, फिर मैं उसी पे आ जाता हूँ junior engineer के। ऑब्वियसली जो सिस्टम है अप्लाई करने का वो बिल्कुल सेम है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ठीक है। बट फिर भी मैं सी ए को खोल देता हूँ जिससे फ्रेशर कैंडिडेट जो अप्लाई करेंगे उनको कोई दिक्कत ना आए। तो अप्लाई टू job पे आपने क्लिक करना है, जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर आपने कभी अप्लाई नहीं किया है पहले तो यहाँ पर आपको जो क्लिक करना है वो do not have an account पे क्लिक करना है। जो पुराने कैंडिडेट है वो यहाँ पर अपना साइन इन करके इस पर भर के ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के साइन इन कर दीजिए। अब मैं यहाँ पर कहाँ क्लिक करने वाला हूँ, मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ जो नए कैंडिडेट्स हैं, तो नए कैंडिडेट्स हैं या पुराने कैंडिडेट हैं, आपका उनके पास अच्छा रिज्यूमे नहीं है, अच्छा टेम्पलेट नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप दे सकते हैं अगर आप चाहते हैं। तो यहाँ पर प्राइवेसी स्टेटमेंट को आप पढ़ लेंगे, ठीक है, इसको एक बार पढ़ लेना। अगर एग्री करते हो तो यहाँ पर एग्री कर दीजिए। एग्री करने के बाद अपना एक अकाउंट क्रिएट कीजिए, ईमेल आईडी डालिए, पासवर्ड डालिए, मिनिमम एट करेक्टर्स का हो, इन वर्ड्स को आप चूज़ कर लेना जो यहाँ पर मांगे जाते हैं, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पर अपना पासवर्ड एक बनाइए। यहाँ पर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन होगा या दो तीन यहाँ पर पूछते हैं, what is the name of your school, उसका आंसर आप बता सकते हो, what is your favourite vacation sports, तो इस तरह के एक क्वेश्चन होंगे आपको। मदर मेडन नेम, तो उसका इस तरह के करके आपने कंटिन्यू कर देना। कंटिन्यू करने के बाद आपका एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद जिस तरह आपने पहले दिखाया ना हमने, तो वहाँ पर आपने लॉगिन करना है, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद आपने सो दोस्तों यहाँ पर अपने रिज्यूमे अपलोड कर देना है। फ्रेशर के लिए junior engineer वाले, एसोसिएट इंजीनियर, लीड इंजीनियर की एक्सपीरियंस वालों की, जिन्होंने एजुकेशन डालना है वो एजुकेशन और एक्सपीरियंस डाल दीजिए एक्सपीरियंस वैकेंसी में, और फ्रेशर वाले fresher as a fresher apply कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी ओपनिंग है, मिस मत करना, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको फिल करने में। मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।